हेलो डियर स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम सोशियोलॉजी नेट सेट जेआरएफ के पेपर सेकंड के फर्स्ट यूनिट समाजशास्त्रीय सिद्धांत के अंतर्गत जो है इमाइल दुर्खीम के जीवन परिचय पर चर्चा करेंगे। इसके बाद जो है कंटिन्यूअस सिलेबस पर मैं वीडियो लाते रहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो, इमाइल दुर्खीम का जीवन परिचय। इमाइल दुर्खीम जो है समाजशास्त्र में उनका जो है महत्वपूर्ण योगदान रहा। ऑगस्ट काम्ट ने जो है समाजशास्त्र की नींव रखी। समाजशास्त्र ने जो है सॉरी ऑगस्ट काम्ट ने समाजशास्त्र का नाम समाजशास्त्र दिया और उसकी नींव रखी। उसने इमाइल दुर्खीम ने जो है उस नींव पर एक विशाल भवन के निर्माण का कार्य किया। इसका अर्थ यह है कि इमाइल दुर्खीम ने जो है समाजशास्त्र को अन्य विषयों से अलग करना या फिर समाजशास्त्र को विज्ञान के रूप में स्थापित करना, इन सारी चीज़ों में जो है महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसलिए कहा गया कि इमाइल दुर्खीम ने जो है इमाइल दुर्खीम ने जो है समाजशास्त्र को महत्वपूर्ण योगदान दिया। वे एक महान प्रतिभाशाली चिंतक एवं समाज वैज्ञानिक थे। उन्होंने अनेक जो हैं समाजशास्त्रीय विचारों, धारणाओं और सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। तो चलिए देखते हैं उनका जीवन परिचय। दुर्खीम जो है समाजशास्त्र के पिता ऑगस्ट काम्ट के बाद समाजशास्त्र के क्षेत्र के वास्तविक उत्तराधिकारी जो है इमाइल दुर्खीम को माना जाता है। भले ही समाजशास्त्र के पिता जो हैं ऑगस्ट काम्ट हैं, लेकिन उसके बाद जो है समाजशास्त्र के क्षेत्र का वास्तविक उत्तराधिकारी जो है इमाइल दुर्खीम को माना जाता है। इमाइल दुर्खीम का जन्म जो है 15 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी में जो है यूरोप के देश फ्रांस के एपिनल नामक यहूदी कस्बे में या फिर यहूदी परिवार में जो है ये हुआ था। तो यहाँ देख लेते हैं इमाइल दुर्खीम का जन्म जो है 15 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ। यूरोप के फ्रांस में, फ्रांस देश में एपिनल नामक कस्बे में यहूदी परिवार में जो है उनका जन्म हुआ था। इसको अच्छे से देख लें, कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है कि उनका जन्म किस स्थान पर हुआ, किस शहर में हुआ, तो इसको अच्छे से याद रख लेंगे। उनका परिवार जो है यहूदियों के यहाँ पुरोहित का कार्य करता था। इस प्रकार बाल्यावस्था से ही उन्हें परिवार में जो है धार्मिक और आध्यात्मिक पर्यावरण प्राप्त हुआ। पूरे परिवार पुरोहित यानी का कार्य करने की वजह से जो है बाल्यावस्था में से ही उनके यहाँ धार्मिक और आध्यात्मिक व पर्यावरण उन्हें प्राप्त हुआ, अध्ययन अध्यापन का माहौल प्राप्त हुआ, जिसके वजह से जो है दुर्खीम में जो है तीव्र गति से बुद्धि कौशल का विकास हुआ, जिससे वे प्रारंभिक काल से ही कुशाग्र बुद्धि के रहे। बचपन से ही वो यहूदी भाषा में लिखे गए लेखों का अध्ययन करना जो है आरंभ कर दिया था। तो इस तरीके से जो है उनका परिवार का जो माहौल था वह जो है पठन पाठन में रुचि रखने वाला था। इस वजह से जो है शुरू से ही दुर्खीम की रुचि भी जो है पठन पाठन में रही और वो कुशाग्र बुद्धि के रहे। उन्होंने बचपन से ही यहूदी भाषा में लिखे गए लेखों का अध्ययन किया। तो यहाँ पर इस बात को हमें याद रखना है कि दुर्खीम का जन्म जो है 15 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ। वो यूरोप के देश फ्रांस में और उस फ्रा, फ्रांस में जो है एपिनल नामक कस्बे में यहूदी परिवार में जो है उनका जन्म हुआ था। दुर्खीम ने जो है प्रारंभिक और उच्चतर माध्यमिक शिक्षा अपने कस्बे एपिनल में प्राप्त किया। दुर्खीम जहाँ रहते थे, है ना, एपिनल में, वहीं पर उन्होंने अपनी प्रारंभिक और उच्चतर माध्यम माध्यमिक शिक्षाएं प्राप्त की। इसके बाद जो है स्नातक तक की उपाधि भी उन्होंने जो है एपिनल शहर के ही कॉलेज में ग्रहण किया। इसके पश्चात वो उच्च अध्ययन के लिए यानी हायर एजुकेशन के लिए आगे जो है कि पढ़ाई के लिए दुर्खीम जो है पेरिस आए और पेरिस के सुप्रसिद्ध इकोल एकेडमी में उन्होंने शिक्षा ग्रहण की। पेरिस के इकॉल एकेडमी में उन्होंने जो है शिक्षा ग्रहण किया। इसके पश्चात दुर्खीम ने इकॉल एकेडमी में अपनी शिक्षा ग्रहण करने के पश्चात जो है दुर्खीम अठारह सौ बयासी तक वहाँ पर शिक्षा ग्रहण करने के पश्चात जो है अठारह सौ बयासी ईस्वी से ही जो है अध्यापन का कार्य करने लगे। वहाँ पर वो पढ़ाने लग गए। उनकी ज्ञान पिपासा बहुत ज़्यादा प्रबल थी, जिसके कारण उनको लगा कि मैंने जो अपना वर्तमान ज्ञान अभी तक प्राप्त किया है उस अध्ययन से वे अब संतुष्ट नहीं थे। इसलिए उन्होंने जो है अपने फिर उस अध्यापन कार्य से अवकाश लेकर अठारह सौ पचासी में जो है पेरिस से जर्मनी चले गए।
अठारह सौ बयासी तक जो है शिक्षा ग्रहण किया। उसके बाद अठारह सौ बयासी से ही उन्होंने जो है अध्यापन कार्य शुरू कर दिया था। उनको लगा कि मतलब मुझे और आगे पढ़ना चाहिए और जानकारियाँ इकट्ठी करनी चाहिए, इसलिए उन्होंने जो है अध्यापन कार्य से फिर अवकाश लिया और अठारह सौ पचासी में जो है वो पेरिस से जर्मनी चले गए। जर्मनी में दुर्खीम ने अपनी ज्ञान पिपासा को शांत करने के लिए लोक मनोविज्ञान का, सांस्कृतिक मानव शास्त्र का और अर्थशास्त्र विषय का जो है गहन और सूक्ष्म अध्ययन किया और उन्होंने जो है ज्ञानार्जन किया। इसके पश्चात जो है दुर्खीम पुनः अध्यापन कार्य करने लगे। इसके पश्चात पुनः जो है वो अध्यापन कार्य में लग गए। उनकी नियुक्ति जो है इसके पश्चात लुइस लीग्रांड विश्वविद्यालय में जो है दर्शन शास्त्र के प्राध्यापक के पद पर हो गई। इस विश्वविद्यालय में दुर्खीम ने जो है पाँच वर्ष तक अध्यापन का कार्य किया। उसके पश्चात अठारह सौ सतासी में जो है बोर्युक्स विश्वविद्यालय में समाज विज्ञान और शिक्षा के प्रोफेसर के पद पर नियुक्त हो गए। इसके पश्चात जो है उन्होंने जो है बोर्युक्स विश्वविद्यालय में समाज विज्ञान और शिक्षा के प्रोफेसर पद पर नियुक्त हुए। जर्मनी में दुर्खीम सामाजिक विज्ञानों के संप्रदाय एवं उनकी विचारधारा से जो है बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। दुर्खीम जब जर्मनी गए थे तो उन्होंने तभी जो है वो सामाजिक विज्ञानों के संप्रदाय एवं उनकी विचारधारा से जो है प्रभावित हुए थे और उसी के समय उन्होंने जो है उन्हें विलियम वुंट के विचारों को भी जानने का अवसर मिला था। अध्ययन और अध्यापन में संलग्न रहने के कारण जो है उनके ज्ञान और क्षमता में जो है उत्तरोत्तर वृद्धि होने लगी। वो निरंतर ज्ञान पिपासु व्यक्ति थे। निरंतर अध्ययन अध्यापन करते रहने की वजह से उनके ज्ञान और क्षमता जो है धीरे धीरे बढ़ने लगा और आगे चलकर जो है अठारह सौ तिरानवे में दुर्खीम को जो है पेरिस विश्वविद्यालय से उनके शोध प्रबंध समाज में श्रम विभाजन पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त हुई। अर्थात उनके पीएचडी का टॉपिक क्या था? समाज में श्रम विभाजन पर जो है उन्होंने पीएचडी की और पेरिस विश्वविद्यालय से, पेरिस विश्वविद्यालय में ही उन्होंने अनेक साथ ही साथ सामाजिक विज्ञानों का अध्ययन किया। तो ये पूछा जाता है कि दुर्खीम के पीएचडी का विषय क्या था? तो समाज में श्रम विभाजन, the division of labour in society पर उन्होंने जो है पेरिस विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट, डॉक्टर ऑफ फिलासफी या डॉक्टरेट की उपाधि जो है प्राप्त की थी।
इसके पश्चात जो है बहुमुखी प्रतिभा के धनी इमाइल दुर्खीम ने अठारह में जो है एक समाजशास्त्रीय पत्रिका का प्रकाशन किया और संपादन किया। इस पत्रिका से ही दुर्खीम को जो है समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में विकसित करने में अत्यधिक सहायता मिली। दुर्खीम ने जब अठारह में एक समाजशास्त्रीय पत्रिका का संपादन किया, उसी पत्रिका के संपादन करने के फलस्वरूप जो है उन्होंने उनको समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में विकसित करने में बहुत ज़्यादा सहायता मिली। निरंतर यह जो उनकी पत्रिका थी 19 वर्षों तक प्रकाशित होती रह रही। इसके वजह से जो है दुर्खीम के विचारों का काफ़ी जो है व्यापक प्रचार प्रसार हुआ। दुर्खीम के विचारों को समाज में अत्यधिक महत्ता प्राप्त हुई और 1913 में इमाइल दुर्खीम की प्रतिभा और उनके बहुमुखी व्यक्तित्व तथा ज्ञान को देखते हुए उन्हें जो है पेरिस विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र व शिक्षा शास्त्र विषय का जो है प्राध्यापक बना दिया गया। आगे चलकर दुर्खीम ने जो पत्रिका निकाली, उस पत्रिका के वजह से जो है दुर्खीम के विचारों का समाज में जो है व्यापक प्रचार प्रसार हुआ और दुर्खीम को समाज की महत्ता जो है समाज में काफ़ी बढ़ गई। इसके पश्चात उन्हें जो है 1913 में पेरिस विश्वविद्यालय में जो है समाजशास्त्र व शिक्षा शास्त्र विषय का प्राध्यापक बना दिया गया, जहां उन्होंने अपना शेष जीवन जो है बौद्धिक कार्य में व्यतीत किया। दुर्खीम का दाम्पत्य जीवन की यदि हम बात करते हैं तो उनका दाम्पत्य जीवन जो था वो काफ़ी सुखमय था। उनका विवाह हुआ अठारह सौ सतासी में लुइस ड्रेफस से। उनकी पत्नी का नाम लुइस ड्रेफस था। दुर्खीम की पत्नी दुर्खीम के कार्यों में जो है यथासंभव हाथ बटाती थी। दुर्खीम के द्वारा लिखे गए लेखों, पत्रों और रचनाओं आदि कार्यों में भी लुई ड्रेफस का पूर्ण सहयोग रहता था। दुर्खीम को जो है संतान सुख भी प्राप्त था। उनकी दो संतान थी, एक पुत्र और एक पुत्री। पुत्र का नाम जो था, दुर्खीम के पुत्र का नाम आंद्रे था और उनकी पुत्री का नाम जो है मेरी था। दुर्खीम का पुत्र जो है फ्रांसीसी सेना में अधिकारी के पद पर पदस्थ था। दुर्खीम के पुत्र जो थे वो फ्रांसीसी सेना में, फ्रांस के सेना में अधिकारी के पद पर जो है पदस्थ थे। दुर्खीम में साथ ही साथ राष्ट्रीयता की भावना वो बहुत ज़्यादा भरी हुई थी। वे महान समाज वैज्ञानिक होने के साथ साथ जो है वो महान देशभक्त भी थे। जिस तरीके से वो एक समाज वैज्ञानिक थे, साथ ही साथ वो एक देशभक्त भी थे। प्रथम विश्व युद्ध के समय जो है उन्होंने अपना संपूर्ण बुद्धि और कौशल और शक्ति को जो है देश की रक्षा के निमित्त जो है अर्पित कर दिया। उनमें राष्ट्रीयता की भावना जो है कूट कूट कर भरी थी। वो प्रथम विश्व युद्ध के समय अपने सारे दिमाग को, बुद्धि कौशल को और शक्ति को देश के रक्षा के निमित्त जो है उन्होंने जो है अर्पित कर दिया था।
फ्रांसीसियों को पत्र नामक शीर्षक से जो है दुर्खीम ने, फ्रांसीसियों को पत्र नामक शीर्षक से दुर्खीम ने अपने देशवासियों को देश के लिए मर मिटने तथा कुर्बान होने के लिए प्रेरित करने वाले पत्र लिखते रहे, है ना। इसी बीच 1915 में दुर्खीम का पुत्र जो आंद्रे, जो सेना में था, घायल हो गया। 1915 में अंततः वह घायल हो गया और अंत में जो है वह देश के लिए शहीद हो गया। दुर्खीम जो है इस हादसा को सहन नहीं कर पाए और उन वह जो है बीमार रहने लगे। पुत्र शोक से पीड़ित होकर जो है इमाइल दुर्खीम ने 15 नवंबर 1917 के दिन जो है उनसठ वर्ष की अवस्था में जो है इहलौकिक जीवन का परित्याग कर दिया। दुर्खीम अपनी विचारों और धारणाओं से समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित करने का निरंतर या फिर आजीवन प्रयत्न करते रहे। दुर्खीम ने अपने विचारों और धारणाओं से जो है समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित करना चाहते थे और इसके लिए वो निरंतर प्रयत्न करते रहे। समाज विज्ञान को संपन्न बनाने में उनके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता है। समाजशास्त्र के जनक ऑगस्ट काम्ट के बाद फ्रांस का सर्वाधिक लोकप्रिय समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ही है। समाजशास्त्र के जनक जो थे ऑगस्ट काम्ट हैं, उनके बाद सर्वाधिक लोकप्रिय समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ही हैं। इमाइल दुर्खीम ने आगे देखेंगे कि जिन किन किन महत्वपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। तो पहला है श्रम विभाजन का सिद्धांत, theory of theory of division of labour, श्रम विभाजन का सिद्धांत दिया। दूसरा उन्होंने सिद्धांत दिया सामाजिक एकता का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ सोशल सॉलिडेरिटी का सिद्धांत दिया। तीसरा सिद्धांत जो है उन्होंने दिया साम, सामाजिक तथ्य की अवधारणा, concept of social fact, social fact के बारे में उन्होंने बताया। इसके अलावा उन्होंने तुलनात्मक चौथा सिद्धांत दिया तुलनात्मक विधि का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव मेथड। इसके अलावा आत्महत्या का सिद्धांत दिया, थ्योरी ऑफ सुसाइड। इसके अलावा धर्म के समाजशास्त्र के बारे में बताया, सोशियोलॉजी ऑफ रिलीजन, धर्म का समाजशास्त्र, आत्महत्या का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ सुसाइड के बारे में उन्होंने बताया। इसके अलावा प्रकार्य की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ फंक्शन के बारे में बताया। इसके अलावा सामूहिक प्रतिनिधित्व की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन के बारे में बताया। इसके अलावा सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया उन्होंने थ्योरी ऑफ सोशल इवोल्यूशन, सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया। इसके अलावा नैतिकता का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ मोरल्स के बारे में बताया और अंत में एक और सिद्धांत उन्होंने दिया, मूल्यों का सिद्धांत, theory of values. Emile Durkheim ने इस तरीके से जो है बहुत सारे सिद्धांत दिए। इसमें से कुछ सिद्धांतों के बारे में हम पढ़ेंगे जो कि नेट तो सेट के सिलेबस में हैं आगे की कक्षाओं में। इमाइल दुर्खीम ने इसके अलावा कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी उन उसको देख लेते हैं। इमाइल दुर्खीम की महत्वपूर्ण कृतियाँ जैसे पहला है समाज में श्रम विभाजन, the division of labour in society, अठारह सौ तिरानवे में प्रकाशित हुआ। इसको जो है इसके सन को भी याद रखें, कभी-कभी इसको भी पूछ लेता है। तो ये समाज में श्रम विभाजन, the division of labour in society, इनकी पहली बुक है, इनकी एक पुस्तक है। इसके अलावा दूसरा पुस्तक है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम, the rules of sociological method, ये एक अगली पुस्तक है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम। इसके अलावा एक पुस्तक आत्महत्या, सुसाइड, ली the suicide, जो कि अठारह सौ संतानवे में प्रकाशित हुआ, इसका भी सन को प्रकाशन डेट को याद रखें, कभी कभार पूछ भी लेता है। आगे देखते हैं, इसके अलावा उन्होंने धर्म का समाजशास्त्र, the elementary form of religious life नामक पुस्तक को भी प्रकाशित किया। इसके अलावा दुर्खीम की मृत्यु हो जाने के पश्चात उनकी पत्नी लुइस ड्रेफस के द्वारा भी कुछ पुस्तकें जो हैं प्रकाशित की गई उनके मरने के पश्चात। इसमें से जो है पहला है शिक्षा का समाजशास्त्र, सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन, इसकी, इसका प्रकाशन जो है लुइस ड्रेफस ने कराया। इसके अलावा सामाजिक दर्शन, सोशियोलॉजी ऑफ फिलोसॉफी, सामाजिक दर्शन, सोशियोलॉजिकल ऑफ फिलॉसफी को प्रकाशित कराया। इसके अलावा मॉरल एजुकेशन को भी उन्होंने जो है लुइस ड्रेफिस, ड्रेफस ने जो है प्रकाशित कराई। तो इस तरीके से जो है ती, इन तीन पुस्तकों का प्रकाशन जो है इमाइल दुर्खीम की मृत्यु के पश्चात उनकी पत्नी ने कराया। इसके अलावा लुइस ड्रेफस की मृत्यु के बाद भी और अन्य स्रोतों से कुछ पुस्तकें जो हैं प्रकाशित हुई, उसको भी देख लेते हैं। तो इसमें द सोशलिज्म 1928 में प्रकाशित हुई। इसके अलावा The evolution of pedagogy in France, ये जो है 1938 में प्रकाशित हुई। लैक्स डी सोशियोलॉजी 1950 में प्रकाशित हुई। प्रैग्मेटिज्म एंड सोशियोलॉजी जो है 1955 में प्रकाशित हुई। इसके अलावा मॉन्टेस्क्यू एंड रूसो जो है उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित हुई। तो इस तरीके से जो है दुर्खीम के द्वारा ये सारी पुस्तकें लिखी गईं। इन पुस्तकों को एक बार और रिवीजन कर लेते हैं जिससे जो है हमें याद हो जाएंगी। तो दुर्खीम ने जो है अपने जो पुस्तकें लिखी, पहला पुस्तक ये था कि समाज में श्रम विभाजन, the division of labour in society, अठारह सौ तिरानवे में प्रकाशित हुआ। दूसरा है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम, the rules of sociological method. तीसरा है आत्महत्या, ली सुसाइड दस या फिर द सुसाइड, जो कि अठारह सौ संतानवे में प्रकाशित हुई। और समाज में जो है श्रम विभाजन जो है वो अठारह सौ तिरानवे में प्रकाशित हुई थी और जो सुसाइड है वो अठारह सौ संतानवे में प्रकाशित हुई थी। इसके अलावा धर्म का समाजशास्त्र, elementary form of religious life का भी उन्होंने प्रकाशन किया। इसके अलावा दुर्खीम की मृत्यु के पश्चात उनकी पत्नी लुइस ड्रेफस के द्वारा शिक्षा का समाजशास्त्र, सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन का प्रकाशन कराया गया था। इसके अलावा सामाजिक दर्शन, सोशियोलॉजी ऑफ फिलॉसफी का प्रकाशन भी उनकी पत्नी के द्वारा कराया गया था। इसके अलावा मॉरल एजुकेशन का प्रकाशन भी, इस तरीके से इन तीन पुस्तकों का प्रकाशन लुइस ड्रेफस ने दुर्खीम की मृत्यु के बाद कराई थी। इसके अलावा लुइस ड्रेफस की मृत्यु के पश्चात भी अन्य स्रोतों से कुछ पुस्तकें प्रकाशित हुई, जैसे कि द सोशलिज्म 1928 में, उसके अलावा the evolution of pedagogy in France 1938 में, लेक्स डी सोशियोलॉजी 1950 में, प्रैग्मेटिज्म एंड सोशियोलॉजी 1955 में प्रकाशित हुई थी। इसके अलावा मॉन्टेस्क्यू एंड रूसो, ये जो लास्ट बुक थी, ये भी उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित हुई। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है इमाइल दुर्खीम के का जीवन परिचय अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। यदि आपको सोशियोलॉजी में नेट सेट की तैयारी करनी है तो आपको लगता है कि इस चैनल पर मुझे उपयोगी जानकारी मिल सकती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप तक ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँच सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।